नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। रिसेंटली त्रिपुरा का डारलोंग कम्युनिटी को Scheduled Tribes list में इंक्लूड किया है। तो आज इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम डिस्कस करेंगे। देखिए, डारलोंग एक स्मॉल कम्युनिटी है ऑफ 11,000 पीपल इन त्रिपुरा। इसे लिस्ट ऑफ Scheduled Tribes में इंक्लूड किया है officially after Lok Sabha pass the constitution Scheduled Tribes order amendment bill 2022। तो ये बिल ऑलरेडी पास हो चुका है, तो डारलोंग कम्युनिटी भी अब ऑफिशियली Scheduled Tribes list में इंक्लूडेड होगा। त्रिपुरा में वैसे करीब 37 लाख पीपल रहते हैं, उसमें 19 ट्राइबल कम्युनिटीज है। तो इंपॉर्टेंट ट्राइबल कम्युनिटीज कौन कौन सा है त्रिपुरा में? त्रिपुरी और देबर्मा, रियांग्स और ब्रूस, ये तो काफ़ी न्यूज़ में था, जमातिया, नोआटिया, उचोई, चकमा, मोक, लुशाई, कुकी, मुंडा, कौर, औरम, सांतल, भिल, भूटिया, चाइमार और सेरमई, गारो, खासी, लपचा, हालम, ये सारे जो है इंपॉर्टेंट ट्राइबल कम्युनिटीज आप बोल सकते हो त्रिपुरा स्टेट में। अब दोस्तों डारलोंग कम्युनिटी की स्पेशलिटी ये है, भले इनके पॉपुलेशन कम है, मतलब 11,000 से ज़्यादा नहीं है इनके पॉपुलेशन, फिर भी इस कम्युनिटी में हाई प्रिवेलेंस ऑफ एजुकेशन है, कल्चरल एक्टिविटीज़ में ये लोग ज़्यादा इन्वॉल्व है। और ख़ास बात यह है, इस कम्युनिटी से कई सारे मेंबर्स लोकल एडमिनिस्ट्रेशन में हाई पोजीशंस होल्ड कर। वैसे देखा जाएगा तो डारलोंग भी एक शेड्यूल्ड ट्राइब है, पर इन्हें शेड्यूल्ड ट्राइब सर्टिफिकेट्स नहीं दिया था। इसका कारण यह है दोस्तों, इन्हें कुकी कम्युनिटी के अंडर एक जेनेरिक ट्राइब करके कंसिडर करता था। इन्हें मेंबर्स ऑफ कुकी कम्युनिटी करके ट्राइबल सर्टिफिकेट्स दिए थे, पर डारलोंग कम्युनिटी का जो नाम है Scheduled Tribe list के अंडर नहीं था। इस वजह से एक आइडेंटिटी क्राइसिस था इनके बीच में। इसलिए डारलोंग कम्युनिटी के जितने यूथ हैं जो हाईली एजुकेटेड थे, वो 1995 से एक सेपरेट स्टैट्यूटरी आइडेंटिटी के लिए डिमांड करने लगा। अब जाके इनका जो डिमांड है वो पूरा हुआ है। अब दोस्तों डारलोंग कम्युनिटी के कंट्रीब्यूशन भी बहुत है। जैसे मैंने आपको बोला, इस कम्युनिटी में high number of educated people है। इस कम्युनिटी से काफी सारे लोग स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन में, अकेडमिया में, पब्लिक सर्विसेज में हाई पोजीशंस होल्ड कर रहा है। ऊपर से एक ट्राइबल म्यूजिकोलॉजिस्ट है तांगा डारलोंग, इस फोटो में आप देख सकते हो, ये रोजम करके एक ट्राइबल इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हैं। इन्हें कुछ साल पहले पद्मश्री अवार्ड भी दिए थे for his contribution to culture. तो ये जो तांगा डारलोंग साहब है, ये डारलोंग कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। तो इस कम्युनिटी के कॉन्ट्रीब्यूशंस काफी है। अब दोस्तों त्रिपुरा में टोटल 37 लाख पीपल है, उसमें से 30% लोग जो है ट्राइबल्स है। मैक्सिमम ट्राइबल्स जो है Tripura tribal areas autonomous district council के जुरिस्डिक्शन के अंडर रहते हैं। ये जो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है वो 8 डिस्ट्रिक्ट्स में स्प्रेड है और त्रिपुरा का 70% ऑफ ज्योग्राफिकल एरिया कवर करते हैं। आप ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के बारे में आपने सुना होगा, हमारे संविधान के सिक्स्थ शेड्यूल के अंडर 4 स्टेट्स में ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Autonomous district council की जो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है वो रेस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट के पास है, फिर भी इनके पास अलग-अलग लेजिस्लेटिव एंड जुडिशियल पावर्स भी दिया हुआ है, बेसिकली ट्राइबल एरियाज में एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए।
अब देखिए 1949 से पहले तक कम से कम 500 साल के लिए अलग अलग ट्राइबल किंग्स त्रिपुरा स्टेट के ऊपर राज किए थे। 1949 में त्रिपुरा इंडियन यूनियन के साथ मर्ज हो गया। तब एक प्रॉब्लम हुआ दोस्तों, त्रिपुरा के ईस्टर्न साइड में है बांग्लादेश, जैसे कि आप इस मैप में देख सकते हो। अब 1949 में जैसे त्रिपुरा इंडियन यूनियन के साथ मर्ज हो गया, बांग्लादेश से कई सारे रेफ्यूजीज जो है त्रिपुरा स्टेट में आने लग गया। और अंत में क्या हुआ ना दोस्तों, त्रिपुरा में एक टाइम पर ट्राइबल्स के मेजोरिटी थे और वो माइनॉरिटी बन गया ईस्ट पाकिस्तानी रेफ्यूजीज आने के बाद। तो अभी तक त्रिपुरा में ट्राइबल आइडेंटिटी एक मेजर इश्यू है। आजकल त्रिपुरा पॉलिटिक्स को भी यही इश्यू डोमिनेट करते हैं। तो इस आइडेंटिटी क्राइसिस की वजह से त्रिपुरा में अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज, कई सारे tribal outfits greater Tripura land की डिमांड कर रहा है for the indigenous communities of north eastern state. तो बेसिकली इनको केवल इंडिजिनियस कम्युनिटीज के लिए एक अलग सा स्टेट चाहिए जिसका नाम दिया है ग्रेटर त्रिपुरा लैंड। इनका डिमांड यह है, they want the centre to carve out the separate state under article 2 and article 3 of the constitution. देखिए स्टेट्स के बारे में या फिर यूनियन ऑफ इंडिया के बारे में हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली लिखा हुआ है, आर्टिकल 1, 2, 3 में आपको मिल जाएगा। तो ये लोग ये चाहते हैं सेंटर को एक सेपरेट स्टेट कार्व आउट करनी चाहिए under article 2 and article 3 of the constitution. अब देखिए त्रिपुरा में जैसे मैंने बोला 19 नोटिफाइड Scheduled Tribes है, उसमें से त्रिपुरीज जो है, इन्हें तिपरा या तिप्रसास भी बोलते हैं, ये सबसे लार्जेस्ट है। जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन मैंने आपको बता दिया। 2011 सेंसस के हिसाब से there are at least 5.92 lakh Tripuris in the state, followed by Reangs and Jamatias. तो सबसे ज्यादा कौन सा ट्राइब है त्रिपुरा में? त्रिपुरी से, जो 5.92 लाख है, इसके बाद रियांग से 1.88 लाख, इसके बाद जमातिया से वो 83,000 है। तो दोस्तों फाइनली शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। What are scheduled tribes? Simple भाषा में दोस्तों हमारी संविधान में एक शेड्यूल 5 है। शेड्यूल 5 के अंदर जितने ट्राइबल कम्युनिटीज को रिकॉग्नाइज किया है या फिर जितने ट्राइबल कम्युनिटीज का नाम शेड्यूल 5 के अंडर लिस्टेड है उसे आप Scheduled Tribes बोल सकते हो। वैसे हमारी संविधान का आर्टिकल 366 क्लॉज 25 Scheduled Tribes को इस तरह डिफाइन करते हैं, सच ट्राइब्स और ट्राइबल कम्युनिटीज और पार्ट्स ऑफ और groups within such tribes और tribal communities as are deemed under article 342। तो आर्टिकल 342 के हिसाब से जितने ट्राइब्स और ट्राइबल कम्युनिटीज को डीम किया हुआ है एज Scheduled Tribes, वो Scheduled Tribes है करके आर्टिकल 366 बोलता है। अब आप पूछेगा आर्टिकल 342 क्या है? देखिए आर्टिकल 342 के अंदर स्पेसिफिकेशन से, मतलब एक एक ट्राइब या ट्राइबल कम्युनिटी या पार्ट और एक ग्रुप्स विद इन ट्राइब्स और ट्राइबल कम्युनिटी के पास क्या क्या स्पेसिफिकेशंस होनी चाहिए Scheduled Tribes में इंक्लूड होने के लिए, ये आपको आर्टिकल 342 में मिलेगा। समझ गए? अब आर्टिकल 342 के हिसाब से Scheduled Tribes को डिफाइन किया है आर्टिकल 366 में।
समझ गए आप? अब देखिए there are over 705 tribes which have been notified. India में टोटल 705 ट्राइब्स है। Largest number of tribal communities आपको मिलेगा ओडिशा में, right. And no tribe was identified in Haryana, Punjab, Chandigarh, Delhi and Pondicherry. देखिए दो स्टेट है, तीन यूनियन टेरिटरी है जहां ट्राइब्स अभी तक आइडेंटिफाई नहीं किया है। Fifth schedule lays out provision for administration and control of scheduled areas and scheduled tribes in state of other than Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. देखिए फिफ्थ शेड्यूल में जितने scheduled areas and scheduled tribes हैं इनके एडमिनिस्ट्रेशन एंड कंट्रोल के लिए क्या क्या प्रोविजंस होना चाहिए, ये सब लिखा हुआ है फिफ्थ शेड्यूल में। वैसे फिफ्थ शेड्यूल में सारे Scheduled Tribes का नाम भी लिस्टेड है। और एक सिक्स्थ शेड्यूल है दोस्तों, ये मैंने आपको पहले बता दिया, उसमें आसाम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम के बारे में बताया है। मतलब इन स्टेट्स के अंडर जितने एरिया से जहां ट्राइबल पॉपुलेशन ज्यादा है उधर ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स दिया हुआ है इनके एडमिनिस्ट्रेशन एंड कंट्रोल के लिए। अब कंफ्यूज तो नहीं हुआ ना, मैं और एक बार आपको बता देता हूं। देखिए फिफ्थ शेड्यूल में scheduled areas and scheduled tribes के एडमिनिस्ट्रेशन एंड कंट्रोल के लिए क्या क्या प्रोविजंस होनी चाहिए वो लिखा हुआ है, पर आसाम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम के बारे में लिखा नहीं हुआ है फिफ्थ शेड्यूल में। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम के लिए अलग से एक शेड्यूल है, वो है सिक्स्थ शेड्यूल। आजकल अरुणाचल प्रदेश जैसे जो स्टेट्स है वो सिक्स्थ शेड्यूल में इंक्लूड होने के लिए प्रोटेस्ट कर रहा है, इसके बारे में भी हमने काफी बार डिस्कस किया है, ठीक है। Now final, tribal people constitutes 8.6% of national total population, ठीक है। तो हमारा टोटल पॉपुलेशन का 8.6% ट्राइबल पॉपुलेशन है। ओवर 104 मिलियन पीपल है अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस। देखिए तो 11 साल पहले की बात है, अब तो और इंक्रीज हो गया होगा, हो सकता है डिक्रीज भी हो गया होगा, तो वो तो 2021 सेंसस आने के बाद आपको पता चल जाएगा। I hope आपको ये वाला जो सेक्शन है वो समझ में आया होगा, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था फिर भी ठीक है, और एक बार सुनिएगा तब आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope I have been clear to you. Lecture की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.